Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमृता। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएगी। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं, वो भी रोज। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और बहुत ही आपको पसंद भी आएगा, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अमरूद खाने के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं और किन-किन बीमारियों में हमें अमरूद का सेवन करना चाहिए। अमरूद जो है खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और ये उतना ही ज़्यादा गुणकारी भी है। अमरूद तो हमारे लिए फ़ायदेमंद है ही है, साथ ही साथ दोस्तों अमरूद के पत्ते भी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अमरूद के पत्तों को किस तरीके से आप उपयोग में ला सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे अमरूद के फल की। अमरूद जो है खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, मीठा होता है। अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं तो ये बिल्कुल ना समझे कि अमरूद खाने से हमें नुकसान होगा। जी नहीं दोस्तों, नुकसान आपको बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि अमरूद की मिठास डायबिटीज़ पेशेंट को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाती, क्योंकि अमरूद का सेवन शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है। अमरूद में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है और डायबिटिक पेशेंट भी इसे खा सकते हैं। अमरूद का इतना ज़्यादा महत्व है कि आयुर्वेद में इसे त्रिदोष नाशक भी कहा गया है। अमरूद का सेवन कई बड़े-बड़े रोगों को भी खत्म करता है। साथ ही पेट से जुड़ी हर समस्या का इलाज है अमरूद। जिन्हें कब्ज की शिकायत होती है, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है दोस्तों, उन्हें अमरूद का एक अमरूद का सेवन ज़रूर करना चाहिए। साथ ही अमरूद का सेवन स्ट्रेस को दूर करता है और हमारे हार्ट को भी हेल्दी रखता है। इसीलिए जो हार्ट पेशेंट है उन्हें भी अमरूद का सेवन ज़रूर करना चाहिए। साथ ही जिन्हें बीपी की, हाई बीपी की शिकायत है उन्हें भी अमरूद का सेवन ज़रूर करना चाहिए। और इसका सेवन करने से आपका दिमाग भी शार्प होता है, मेमोरी स्ट्रांग होती है, तो बच्चों को भी अमरूद ज़रूर दें, इससे याददाश्त भी बढ़ती है। इसीलिए बच्चे हो चाहे बड़े हो, अमरूद का सेवन हर किसी को करना चाहिए। इसे खाने से हमारे शरीर में शक्ति आती है, हम काफ़ी एनर्जेटिक फील करते हैं, हमारे डाइजेशन को मजबूत करता है, साथ ही खांसी के लिए बहुत ही गुणकारी होता है अमरूद। अमरूद लीवर के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। अगर आप इसे भून के खाते हैं सेंधा नमक डाल के थोड़ा सा, और थोड़ा सा दो से तीन मिनट के लिए भून ले हल्के हल्के गैस पे, तो आपकी पुरानी सी पुरानी खांसी भी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। साथ ही हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है अमरूद का सेवन, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। इसीलिए एक छोटा सा अमरूद रोज़ खाएं। अमरूद में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है। आपने सुना होगा कि संतरे में, ऑरेंज में बहुत मात्रा में विटामिन सी होता है, लेकिन उससे भी चार गुना अधिक अमरूद में विटामिन सी होता है। इसीलिए जो अमरूद का सेवन करते हैं वे लोग छोटी-मोटी बीमारियों से तो कोसों दूर रहते हैं, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और हमारी ये इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करता है। अमरूद का सेवन दोस्तों आप दिन में कर सकते हैं, परंतु कोशिश करें कि शाम होने के बाद अमरूद का सेवन ना करें और अमरूद खाने के बाद तुरंत पानी बिल्कुल ना पिए, ऐसे पुराने ज़माने के लोग भी कहते थे। क्योंकि ऐसा कहते थे कि अमरूद का सेवन करने के तुरंत बाद अगर हम पानी पीते हैं तो हमें खांसी पकड़ लेती है। बड़ी बड़ी बीमारियों से हमें बचाए रखता है अमरूद का सेवन। साथ ही दोस्तों, कैंसर जैसी बीमारी का खतरा भी बिल्कुल कम कर देता है अमरूद का सेवन। कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। अमरूद में भरपूर मात्रा में डाइटरी फाइबर होता है दोस्तों, इसीलिए जो लोग वज़न को कम करना चाहते हैं वे लोग एक दिन में एक अमरूद का सेवन ज़रूर करें। अमरूद हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, साथ ही हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। और अगर हमारा डाइजेशन अच्छा होता है दोस्तों तो जो भी चीज़ हम खाते हैं वो फैट में कन्वर्ट नहीं होने पाता है, वो बल्कि एनर्जी में कन्वर्ट होता है और इससे हमें वज़न को घटाने में बहुत ही आसानी होती है। अमरूद में भरपूर मात्रा में विटामिन ए होता है जो कि हमारे आंखों की कमजोरी को दूर करता है, इसीलिए अमरूद खाने से हमारी आंखों की रोशनी बढ़ती है। अमरूद इतना बेनिफिशियल है आंखों के लिए, अगर आप इसका रोज़ सेवन करते हैं तो चश्मा भी आपका उतर जाएगा। अगर हम बात करें अमरूद की पत्तियों की तो अमरूद की पत्तियों में anti bacterial, anti inflammatory property होती है। अमरूद की एक कोमल पत्ती को आप ले लें और बीच की जो मोटी वाली नस होती है ना, उसको निकाल दें और इस पत्ती को चबा चबा कर आप खाएं। ध्यान रहे पत्ती को आप धोएं ज़रूर। और इससे क्या होगा दोस्तों कि इससे आपकी मसूड़ों की सूजन, दांत का दर्द बिल्कुल गायब हो जाएगा। आपको तुरंत ही दांत के दर्द से बिल्कुल आराम मिलेगा, क्योंकि दांत का दर्द जो होता है दोस्तों बहुत खतरनाक होता है। जिन्हें होता है वही लोग समझ सकते हैं कि कैसा होता है दांत का दर्द। बस एक कोमल पत्ती को ले ले, बढ़िया अच्छा चबा चबा कर खाएं धो के, और उसके बाद आप गुनगुना पानी पी सकते हैं। गुनगुना पानी यानी कि ल्यूक वार्म वाटर। अमरूद के पत्ते में एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं दोस्तों, जो चर्म रोग के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होते हैं। अगर आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा पिंपल्स हैं तब आप क्या करेंगे कि आप एक अमरूद की पत्ती ले लें, उसे पीस कर उसका लेप आप अपने पिंपल्स पे लगा लें। इससे आपके चेहरे पे चाहे पिंपल्स हो चाहे पिंपल्स के दाग धब्बे हो, वो सारे ही बिल्कुल दूर हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अमरूद के पत्तों को पीस कर इसका लेप आप अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। ये एंटी एजिंग का काम करता है। अगर इसे पीस कर इसका लेप आप अपने चेहरे पे लगाते हैं ना दोस्तों, तो आपके चेहरे पर उम्र का पता ही नहीं चलेगा। आप 40 की उम्र में भी 25 के दिखाई देंगे। आप चाहे तो इसे ग्राइंडिंग जार में भी ग्राइंड कर सकते हैं। इसकी पत्तियों का पेस्ट अगर हम बालों में लगाते हैं तो बालों का झड़ना भी बिल्कुल रुक जाता है और साथ ही प्री मैच्योर हेयर ग्रेइंग की समस्या से आपको निजात मिलता है और इससे आपके बाल लंबे, काले, घने और मजबूत होंगे। तो हमारे हेल्थ के लिए, हमारे दांत के लिए, हमारे ब्यूटी के लिए, बालों के लिए अमरूद की पत्तियों का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। और साथ ही यदि आप वज़न को कम करना चाहते हैं तो इस पत्तियों को आप पानी में उबाल कर उसका पानी आप पिए तो आपका वज़न भी इससे कम होगा। तो इतने ज़्यादा अमरूद के फ़ायदे हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों में, परिवार में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।